Narendra Modi ने किस तरह से BJP को ऑर्गेनाइज किया वड़ोदरा में जब वो विभाग प्रचारक थे, और BJP का जो इतिहास है उसको जब हम खंगाल रहे थे, उसको जब उस उसके बारे में जानकारी जुटाने की कोशिश करते करते घूमते हुए हमें यहाँ जो ये खांडेराव मार्केट के पास एरिया है रावपुरा इलाके का, वहाँ हम पहुँचे। तो हमें एक कार्यकर्ता के घर से, यहाँ ये आप देख सकते हैं, इनके घर से हमें कुछ बड़ी इंटरेस्टिंग तस्वीरें मिली, जिससे जिसमें एक बड़ी रोचक जानकारी बाहर निकल करके आई और ये आपको आ, बताएगा, अंदाजा देगा इस बात का कि बड़ौदा का क्या सिग्निफिकेंस है BJP के उदय में, कैसे BJP यहाँ अपनी रूट्स धीरे धीरे उसने जमाई। आपको जान के हैरानी होगी कि 1980 में पहली बार पूरे देश में बड़ौदा ऐसा एक शहर था जहां एक कॉरपोरेशन का बाय इलेक्शन था जो BJP के सिंबल पे जीता गया। आ, ये ये वो तस्वीर है, माधुभाई शाह थे, माधुभाई शाह जो यहाँ दिख रहे हैं, ये उस वक्त कॉरपोरेटर चुने गए थे BJP के सिंबल पे। आपको बता दें BJP का जो सिंबल है कमल, उस पर। और ये चुनाव हुआ था, आपको इसमें यहाँ तारीख भी लिखी हुई है, पंद्रह छह उन्नीस सौ अस्सी, पंद्रह छह पंद्रह जून उन्नीस सौ अस्सी को ये चुनाव हुआ था। वड़ोदरा में बाय इलेक्शन हुआ था। BJP की उसी वक्त स्थापना हुई थी, छह अप्रैल 1980 को BJP की स्थापना हुई थी और उसी के कुछ समय बाद ये बाय इलेक्शन हुआ। और इस बाय इलेक्शन में पहली बार BJP के सिंबल पे कोई कैंडिडेट जीता था तो वो बड़ौदा में जीता था। ये बड़ौदा का एक इंटरेस्टिंग कनेक्शन है BJP की ग्रोथ के साथ। और आपको बता दें सबसे इंटरेस्टिंग बात कि उन दिनों में Narendra Modi प्रचारक हुआ करते थे, विभाग प्रचारक हुआ करते थे वड़ोदरा में BJP के, इसलिए इस जुलूस में शायद वो आपको नहीं दिखेंगे, लेकिन ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग तस्वीर मिली है उसी के कुछ समय बाद की। वड़ोदरा में एक यहीं राव जुबली बाग जो एरिया है वहां एक छोटी सी प्रचार सभा रखी गई थी और वहां पे आ, ये BJP के पुराने एक विधायक थे, नेता थे, एजुकेशन मिनिस्टर रह चुके हैं नलिन भट्ट। Narendra Modi को यहाँ आप देख सकते हैं। प्रधान प्रधानमंत्री वाजपेयी जो थे आ, वो उस वक्त BJP के बड़े चेहरों में माने जाते थे, वो इसमें मौजूद हैं। और यहाँ आप देखिए माधुभाई शाह जो आ, इसी इलाके से कॉरपोरेटर बने थे BJP के टिकट पे, BJP के सिंबल पे पहली बार। तो इंटरेस्टिंग बात यह है कि 1980 में BJP के सिंबल पे यदि पहली बार कोई चुन करके आया था तो वो सिटी था वड़ोदरा। यानी अहमदाबाद में जब BJP ने कॉरपोरेशन जीती सतासी में या तिरासी चौरासी में राजकोट में जब कॉरपोरेशन जीती, उससे भी काफी समय पहले। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि BJP को उसके बाद बड़ौदा में अपनी जड़ें जमाने में करीब पंद्रह साल का समय लगा, क्योंकि पहली विधानसभा सीट जो थी वो पार्टी ने जीती उन्नीस सौ पचानवे में।
और आप देखिए कि कितनी मेहनत लगी होगी, किस तरह से ऑर्गेनाइज किया होगा कार्यकर्ताओं को, किस तरह से पूरा एक प्रचार का पूरा माध्यम सेट किया होगा। और ये पूरा प्रयत्न जो है उस समय, उन दिनों में Narendra Modi यहाँ पे भाग प्रचारक हुआ करते थे, उनकी अगुवाई में ये सब चल रहा था। साइलेंटली वो ये सारा नेटवर्क खड़ा कर रहे थे और परिणाम ये हुआ कि 1995 में BJP यहाँ पे चुनाव जीतना शुरू किया, यहाँ की रावपुरा विधानसभा चुनाव जीती, दूसरी जो सीटें हैं सयाजीगंज वो जीती, और उसके बाद से पार्टी ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। बड़ौदा जो है उसके बाद से आज 27 सालों में BJP का गढ़ बन चुका है और यहाँ पे BJP चाहे जो एक्सपेरिमेंट कर सकती है और उसको उसके रिजल्ट्स भी मिलते हैं।